Namaskar Dosto, कैसे हैं आप? दोस्तों आज इस video में हम gudhal फ्लावर प्लांट की cutting लगाएंगे और cutting लगाने के लिए मैं इस पोट का यूज कर रहा हूं जिसमें एक अच्छा सा ड्रेनेज होल भी है। और ड्रेनेज होल का वर्क तो आप जानते ही हैं कितना इंपॉर्टेंट रहता है प्लांट के लिए। और दोस्तों ये जो पोट है ये छः इंच बड़ा पोट है मिट्टी का। तो दोस्तों इस पोट में आज हम अपने gudhal फ्लावर प्लांट की cutting लगाएंगे। तो दोस्तों cutting तैयार करने से पहले हम अपने इस छः इंच बड़े मिट्टी के गमले में जो हमने मिट्टी तैयार की है cutting को लगाने के लिए वो मिट्टी भर लेते हैं। और दोस्तों मिट्टी जो है, इस मिट्टी में मैंने जो है फिफ्टी परसेंट सैंड लिया है और थर्टी परसेंट ली है नॉर्मल गार्डन सॉइल और ट्वेंटी परसेंट मैंने जो है इसमें कंपोस्ट ऐड की है। वर्मी कंपोस्ट है दोस्तों, ना कि गोबर की सड़ी हुई खाद। अगर आप गोबर की सड़ी हुई खाद ऐड करते हैं तो वो जो है आप दस परसेंट से ज़्यादा यूज़ ना करें, क्योंकि हम cutting लगा रहे हैं, हम किसी प्लांट को नहीं लगा रहे हैं। तो दोस्तों cutting लगाने के लिए आप जो है गोबर की सड़ी हुई खाद दस परसेंट, बाकी का सैंड और जो है thirty percent normal garden soil जो है आप ले सकते हैं। बाकी मैंने अपना पोटिंग मिक्स आपको बता ही दिया है, इसमें जो है फिफ्टी परसेंट सैंड है, thirty percent normal garden soil और ट्वेंटी परसेंट इसमें जो है मैंने वर्मी कंपोस्ट ऐड की है। तो यहाँ दोस्तों हमने अपना पोटिंग मिक्स जो है इस पोट में भर लिया है। अभी हम जो इस पोट को करते हैं साइड में और cutting लगाने के लिए हम पहले gudhal की अब जो है cutting तैयार कर लेते हैं। तो दोस्तों ये जो आप शाखा देख रहे हैं, जो मैं gudhal ki cutting लाया हूँ, ये दोस्तों मैं लाया हूँ देसी gudhal फ्लावर प्लांट की। तो दोस्तों देसी gudhal फ्लावर प्लांट की जो cutting है वो काफ़ी ईजी लग जाती है बड़ी आसानी से। और दोस्तों ये जो शाखा है, ये जो स्टेम मैं लाया हूँ, ये लगभग चार महीने पुरानी है। तो दोस्तों ये सेमी हार्डवुड स्टेम है, तो हम इसकी जो है cutting आज लगाएंगे इस छः इंच बड़े पोट में। तो पहले आप जो है इस तरह से जो भी शाखाएँ हैं उनको इस तरह से कटर की हेल्प से काट कर अलग कर दीजिए। तो अभी दोस्तों हम जो है cutting की लंबाई लगभग सात इंच रखेंगे। और दोस्तों ये पेंसिल की थिकनेस की cutting मैं ले रहा हूँ। और दोस्तों वैसे तो सेमी हार्डवुड, हार्डवुड पेंसिल की थिकनेस की cutting हो या फिर उससे ज़्यादा मोटी हो, बड़ी आसानी से जो है gudhal ki cutting जो है लग जाती है। तो दोस्तों हमने cutting की लंबाई लगभग सात इंच रख ली है और इसके बाद जो हम नीचे का बार्क है उसको हटा देंगे। ये जो आप नोड पार्ट देख रहे हैं, इस नोड पार्ट से लगभग दो तीन सेंटीमीटर जो है आप नीचे से जो है इस तरह से गोल कट लगाइए। गोल कट लगाकर हमने करना क्या है, इस नीचे की बार्क को बिल्कुल ही हटा देना है, सिर्फ जो अंदर की लकड़ी है उसको रखना है। दोस्तों इसको करने का जो फ़ायदा होता है वो ये होता है कि जब हम ऊपर का बार्क निकाल देते हैं और जब हम cutting को कट करते हैं कटर से या फिर कैंची से, जो भी सीजर है आपको आपके पास cutting से, तो ऐसे में जो क्या होता है, जो हमारे cutting का बार्क है वो डैमेज हो जाता है, कट जाता है या फिर फट जाता है। तो इसके चलते जब हम cutting लगाते हैं तो हमारी cutting में जो है फंगस लग जाता है या फिर cutting में जो है रूटिंग बहुत देर से हो पाती है। तो जब हम एक बार cutting काट लेते हैं कैंची की हेल्प से, तो उसके बाद हम इस तरह से अगर हम बार्क को, छिलके को निकाल देते हैं नीचे से, तो cutting के जो सक्सेस होने के चांस हैं वो 90 परसेंट से ऊपर चले जाते हैं। तो cutting के सक्सेस होने के चांस बढ़ जाते हैं। इस तरह से अगर हम बार्क को रिमूव करके cutting लगाते हैं और दूसरा जो है फंगस वगैरह नहीं लगता और रूटिंग जो है बहुत ही जल्दी आती है। रूटिंग जो है बहुत जल्दी शुरू हो जाती है, रूट्स बहुत जल्दी बनना शुरू हो जाती हैं। तो बस आपने नोड पार्ट के नीचे से जो है तीन चार सेंटीमीटर नीचे से इस तरह से बार्क को जो है निकाल देना है गोल कट लगाकर। तो दोस्तों cutting तैयार कर लेने के बाद अब हम अपने इस गमले की मिट्टी में पहले एक डेढ़ इंच गहराई तक जो है एक होल कर लेंगे, ठीक है। आप किसी भी टूल की हेल्प से या फिर मेरी तरह किसी लकड़ी की हेल्प से जो है आप पहले होल कर लीजिए, जैसे मैं कर रहा हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं ये लगभग डेढ़ इंच की गहराई तक जो है एक होल कर लिया है। इसके बाद हमने जो cutting तैयार की है, जिसका हमने नीचे से छिलका उतार दिया है, इस cutting को हम इस होल में डाल देंगे। तो दोस्तों पहले होल कर लेते हैं, उसके बाद हम cutting लगाते हैं। तो इसका फ़ायदा ये होता है कि हमारे जो cutting का छिलका है, जो बार्क है, वह ख़राब नहीं होता है और बड़ी आसानी से हमारी जो cutting है लग जाती है। cutting को जो है होल में डालकर थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए। इसके बाद जो है इसके साइड साइड से मिट्टी को भी अच्छे से प्रेस कर दीजिए। अच्छे से प्रेस कर देने से क्या होगा, हमारी जो cutting है वह अच्छे से मिट्टी में सेट हो जाएगी, हिलेगी नहीं। तो अभी दोस्तों हम इसमें वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग करने के बाद हम अपने इस cutting वाले पोट को शेड वाली जगह पर रख देंगे। पूरी तरह से शेड वाली जगह पर भी नहीं रखना है और पूरी तरह से धूप वाली जगह पर भी नहीं रखना है। ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर छनकर धूप आती हो या फिर जो है सुबह के कुछ समय की जो है आधा घंटा के लगभग जो धूप है इस पोट के ऊपर आती हो। ऐसी जगह पर आपने इस पोट को रख देना है। ये है दोस्तों gudhal cutting का फर्स्ट अपडेट, ये है सेकंड अपडेट और ये है दोस्तों थर्ड अपडेट और ये है दोस्तों लास्ट फाइनल अपडेट फोर्थ। और इस अपडेट में आप देख सकते हैं हमारे gudhal फ्लावर की जो cutting है कितनी अच्छे से ग्रोथ कर रही है, काफ़ी अच्छे से पत्तियां निकल रही हैं, काफ़ी अच्छे से जो है शाखाएं ग्रोथ कर रही हैं। तो दोस्तों इस विधि से यदि आप cutting लगाते हैं तो हंड्रेड परसेंट जो है cutting सक्सेस होने के चांस रहते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, happy gardening.